Hey guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Ishansh Awasthi और यार होप करता हूँ सारे अच्छे होंगे। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम कंटेम्प्रेरी South Asia चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारी पॉलिटिकल साइंस World Politics का चैप्टर नंबर फिफ्थ था, बट अभी चैप्टर नंबर फोर हो गया है। क्यों? क्योंकि यूएस हेजिमनी हमारा इस साल हटा दिया गया है और उसके कुछ पार्ट्स चैप्टर नंबर टू में डाल दिए गए हैं। सो, इस चैप्टर का कोई भी कंटेंट चेंज नहीं हुआ है, बस इसका नाम चेंज हुआ है और इसका नाम हो गया है South Asia and Contemporary World. When I have studied this chapter in class 12th, I found this chapter very much interesting and I hope you will also find the same. क्यों? क्योंकि ये चैप्टर South Asia की बात करता है और हमारी इंडिया भी तो South Asia का पार्ट है। तो इस चैप्टर में हमको काफ़ी सारी नॉलेज मिलेगी कि South Asia में कंट्रीज़ कहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट रूल करती है, हमारे रिलेशंस South Asia में कैसे हैं और कौन मेजर प्लेयर्स हैं South Asia के जो कि South Asia को डोमिनेट हम कह सकते हैं करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा part one. So guys, part one में हम ये सारे टॉपिक्स कवर करेंगे और रिमेनिंग हम लोग पार्ट बी में कवर करेंगे। सो, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं, क्योंकि ओवरव्यू अगर हमें इस चैप्टर का मिल जाएगा तो हमको इजीली समझ में आ जाएगा चैप्टर में क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। So let's begin with our introduction. तो इसमें जानते हैं, when India and Pakistan joined the club of nuclear power, this region became the focus of global attention. South Asia पूरे वर्ल्ड की नज़र में तब आया था जब इसकी दो eminent countries India and Pakistan ने न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट कराए थे। तो इंडिया ने तो 1974 में ही कर दिया था पोखरान में, जिसका नाम था, जिस ऑपरेशन का नाम था लाफिंग बुद्धा। हमने मूवी भी देख रखी है परमाणु। और पाकिस्तान ने शगाई हिल्स में 1998 में ये कंडक्ट कराया था, जिसका नाम था शगाई वन। तो तब जाकर ये अटेंशन में आया था South Asia पूरे वर्ल्ड को। सो, हम इस चैप्टर में पूरा गो थ्रू करेंगे कि क्या-क्या वर्ल्ड ने उस समय विटनेस किया था South Asia के रिगार्डिंग में। इसके बाद हम देखेंगे this chapter will enhance your knowledge regarding South Asian relations among member countries. मतलब South Asia की जो कंट्रीज हैं उनके आपसी रिलेशंस कैसे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर इंडिया में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है तो क्या पाकिस्तान में भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, क्या भूटान में भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, क्या नेपाल में भी? तो हमें ये सब चीज़ें पता चलेंगी इस चैप्टर में। इसके बाद हम देखेंगे इस chapter South Asia is referred as seven countries. तो इस चैप्टर में हम South Asia को as a seven countries refer करेंगे, मतलब उन सात कंट्री के बारे में ही बात करेंगे और उन्हीं से South Asia को रेफर किया जाएगा। दो अफगानिस्तान भी इसका पार्ट है और इवन चाइना भी South Asia की पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है, बट हम इनकी बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ इन सात कंट्रीज़ की बात करेंगे। कौन-कौन सी? India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Maldives and Bhutan. सो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो हमारे चैप्टर में हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो है what is South Asia. South Asia क्या है? ये एशियन कॉन्टिनेंट का सदर्न पार्ट है और हमने जाना कि इस चैप्टर में हम सिर्फ सेवन कंट्रीज़ के बारे में बात करेंगे जब हम South Asia को रेफर करेंगे। So let's begin with our topic. South Asia stands for diversity as various countries of South Asia have different political system. South Asia जब भी हमारे दिमाग में एक पिक्चराइजेशन होगा तो हम ये देखेंगे डाइवर्सिटी कितनी है। अब आप देखिए इंडिया में हम देखते हैं सेक्युलर कंट्री है तो कितने डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के, क्रीड के, कास्ट के लोग रहते हैं एक साथ। सिमिलरली जब हम पाकिस्तान को देखेंगे तो डिफरेंट वहाँ का कल्चर होगा, जब हम भूटान को देखेंगे वहाँ का कल्चर थोड़ा डिफरेंट होगा। तो यहाँ पे डाइवर्सिटी है, कोई ऐसा नहीं कि सेम पॉलिटिकल सिस्टम चल रहा हो। डेमोक्रेसी अगर इंडिया में है तो ज़रूरी नहीं है वो पाकिस्तान में हो, और वो ज़रूरी नहीं है कि म्या-, अ, म्यांमार एंड डिफरेंट कंट्रीज़ में हो। Myanmar by the way South Asia से एक्सक्लूड किया गया है हमारा इस टॉपिक, इस बुक में, but Myanmar is also the part of South Asia. इसके बाद देखते हैं Sri Lanka and India have democratic rule. हम देखते हैं श्रीलंका और इंडिया ने मेंटेन कर रखा है democratic rules ever since they have been independent. जब से हम इंडिपेंडेंट हुए तब से ही हम डेमोक्रेटिक रूल के अंडर में ही रह रहे हैं। सेकंड देखते हैं पाकिस्तान एंड बांग्लादेश। पाकिस्तान और बांग्लादेश ये दोनों ऐसी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने सिविलियन रूल भी जी रखा है और मिलिट्री रूल भी इन्होंने सर्वाइव किया है। इसके बाद नेपाल की जब हम बात करेंगे तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क थी 2006 तक, उसके बाद यहाँ पे डेमोक्रेसी और कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रेंथन हुआ। इसके बाद हम देखेंगे Bhutan is still a monarchy. Bhutan अभी भी एक मोनार्की है, बट यहाँ के जो किंग हैं उन्होंने प्रपोजल दिया है कि मल्टी पार्टी सिस्टम ये लोग भी इंट्रोड्यूस कराएँगे, but still when we talk for the present it is still a monarchy. Last देखते हैं Maldives was sultanate till 1968। Democracy strengthen in Maldives after 2005 when the opposition party were legalised. तो हम देखते हैं कि मालदीव्स क्या थी, एक सल्तनत थी, वो कब तक रही थी, 1968 तक। उसके बाद यहाँ पे कई टाइम तक प्रेसिडेंशियल रूल चला, डेमोक्रेसी भी आई, बट हम कह सकते हैं फुल फ्लेज डेमोक्रेसी कब देखने को मिली, 2005 के बाद, जब यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम भी लीगलाइज हो गया। डेमोक्रेसी का मेन सोर्स क्या होता है कि ऑपोजिशन भी होगी, वो क्रिटिसाइज करेगी जब गवर्नमेंट को, तो गवर्नमेंट अपने एक्ट्स को और ज़्यादा रिफाइन करेगी और ज़्यादा वेलफेयर करेगी लोगों का, ताकि वो पोजीशन में या पावर में बनी रहे। तो इसकी वजह से डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन होने के लिए मल्टी पार्टी होना कंपलसरी है। सो आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा।
अब हम जानेंगे टॉपिक बाय टॉपिक क्या, कौन से टॉपिक में किस कंट्री की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे military and democracy in Pakistan की बात करेंगे तो यहाँ पे मिलिट्री एंड डेमोक्रेसी दो अलग-अलग वर्ड्स क्यों दिए हुए हैं? क्योंकि पाकिस्तान में कुछ भी स्टार्टिंग से सेम नहीं रहा है, कंडीशंस चेंज होती रही हैं। कभी वहाँ पे मिलिट्री रूल आ जा रहा था, कभी वहाँ पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आ जा रही थी, कभी फिर से मिलिट्री रूल आ जा रहा था। इसलिए हमारे टॉपिक का नाम है मिलिट्री एंड डेमोक्रेटिक रूल। तो चलिए हम बात करते हैं अब पाकिस्तान की, जो हमारा सबसे क्लोजेस्ट कंट्री है, मतलब हमारा नेबर कंट्री है। So first of all, after Pakistan framed its first constitution, General Ayub Khan took the administration of the country. अब पहला कॉन्स्टिट्यूशन क्यों बोला है? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इसमें कई बार चेंज होते रहे हैं। जब गवर्नमेंट ही चेंज हो जा रही है, जब सत्ता ही चेंज हो जा रही है, तो कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज होना ही पड़ेगा। इसके बाद he had to give up office due to popular dissatisfaction against his rule. तो जब जनरल ने, जनरल आयूब खान ने टुक ओवर करा तो पब्लिक में बहुत बड़ा डिससेटिस्फैक्शन था उनके रूल के रिगार्डिंग, जिसकी वजह से पब्लिक ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया, जिसकी वजह से इनको हटा दिया गया रूल से। इसके बाद मिलिट्री टुक ओवर फिर से हुआ by general Yahya Khan, where Bangladesh crisis took place. तो जनरल याह्या खान ने जब मिलिट्री टुक ओवर किया, इन्हीं के टाइम पे जो बांग्लादेश क्राइसिस थे, जब बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान को अलग कर, करने की बात हुई और वॉर हुआ, जिसकी वजह से ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया, तो वो इन्हीं के टाइम पे हुआ था। इसके बाद इनके, इनका जब टाइम ख़त्म हुआ बांग्लादेश वॉर के बाद, तो वहाँ पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की स्थापना हुई अंडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और वो कब तक चली? 1971 से सेवनटीन सेवन, 1977 तक। इसके बाद Bhutto government removed by general Ziaul Haq in 1977। 1977 में इनकी गवर्नमेंट हटा दी गई और फिर से मिलिट्री रूल आ गया। आप क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं, तो इसकी आपको क्रोनोलॉजी समझनी पड़ेगी। आप ये इसकी चाहें तो पिक भी ले लें और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी, इसको स्कैन करके आपको डाल दूंगा ताकि आप ये अच्छे से समझ पाएँ। इसके बाद democratic government established in 1988 under the leadership of Benazir Bhutto. अब जियाउल हक के बाद फिर से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई अंडर बेनज़ीर भुट्टो। ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो के डिसेंट थे। इसके बाद in following period Pakistan politics centred around between Pakistan People Party and Muslim League. तो 1988 के बाद से दो पार्टियों के बीच में संघर्ष चलता रहा पावर का। आप मान लीजिए इंडिया में जैसे दो मेजर पार्टी हैं, कांग्रेस एंड बीजेपी, तो कभी कांग्रेस पावर में आएगी, कभी बीजेपी। सिमिलरली बट इंडिया में तो अभी बीजेपी ही आ रही है, बट अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पे भी दो पार्टीज़ के अराउंड में ही पॉलिटिक्स घूम रही थी। कभी मुस्लिम लीग बन जाती थी हेड, कभी People's Party of Pakistan. तो इन दोनों के बीच में ही पावर सत्ता पलट हो रही थी। इसके बाद army stepped again in 1999। 1999 में आर्मी फिर से आ गई। आर्मी के जनरल कौन थे? परवेज मुशर्रफ। और इन्होंने जो उस समय के पीएम थे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के, नवाज शरीफ, उनको हटा के अपना रूल स्थापित कर दिया था। इसके बाद 2001 पर Musharraf got himself elected as president. 2001 ने, वन में इन्होंने अपने आप को president, as a president elect करवा लिया। और उसके बाद, उसके बाद इनका रूल जब ख़त्म हुआ तो उसके बाद पाकिस्तान में फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आ गई और जो गवर्नमेंट बनी नवाज शरीफ की, या फिर अगर हम प्रेजेंट डे इमरान खान की बात करें तो इन लोग की डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बन गई और ये लोग अपनी ऑटोनॉमी को एंजॉय कर रहे हैं। आप देखें आज की डेट में कोई मिलिट्री उनके ऊपर प्रेशर नहीं है कि जो मिलिट्री का लीडर या जनरल कहेगा वो इनको मानना पड़ेगा। ये लोग अपने सेल्फ डिपेंडेंट लेने लगे और ऑटोनॉमस बॉडी के अंदर काम करने लगे। तो हम उन रीजंस के बारे में जानते हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं बन पाई थी। उससे पहले आप ये वाले पॉइंट्स एक बार बहुत अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Reasons due to which Pakistan wasn't able to build stable democracy. Social dominance of military, clergy and land owning aristocracy led to the frequent overthrow of elected government and establishment of military rule. तो यहाँ पे पाकिस्तान में सोशल डोमिनेंस बहुत थी। किसकी किसकी? मिलिट्री के जो चीफ कमांडिंग ऑफिसर्स होते थे उनकी, क्लर्जीज की, मतलब वो जो मौलवीज वहाँ पे होते थे उनकी लोग बात सुनते हैं क्योंकि शरिया लॉ में लिखा हुआ है। इसके बाद वो वहाँ पे जो लैंड ओनिंग एरिस्टोक्रेसी, मतलब बड़े-बड़े लोग जो पावरफुल लोग हैं, इम-, इम्पैक्ट डालते थे इस पर, जिसकी वजह से कभी डेमोक्रेसी टिक नहीं पाती थी। यहाँ पे मिलिट्री रूल आता रहता था। सेकेंड रीज़न देखते हैं, कन्फ्लिक्ट विद इंडिया। इंडिया के साथ इसका कन्फ्लिक्ट था, तो ऐसा इनका मानना था कि अगर मिलिट्री इनकी पावरफुल नहीं होगी तो कहीं ना कहीं इंडिया एक बहुत ही पावरफुल कंट्री है, तो कहीं इंडिया इनको ओवर पावर ना कर ले। बट हमने कभी वॉर इनिशिएट किया नहीं, हमने बस रिटेलिएट किया, बट ये उनकी थिंकिंग थी। इसके बाद lack of international support for the establishment of democratic rule. इनको कभी भी इंटरनेशनल सपोर्ट नहीं मिला किसी भी बड़ी कंट्री से या फॉरेन कंट्री से इनके डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए। क्यों नहीं मिला? इसमें कहीं ना कहीं वहाँ के वेस्टर्न पावर का अपना मतलब था, क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि अगर ये लोग अपने कंट्री में डेमोक्रेसी स्टैब्लिश कर लेंगे और अगर डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट के रूलर होंगे वो अगर करप्शन करेंगे या वो ढील दे देंगे अपनी पब्लिक को, तो कहीं हद तक वहाँ पे इस्लामिक टेरर फैल रहा है वर्ल्ड में इस समय पे, और पूरे वर्ल्ड को कहीं खतरा है अटैक से पाकिस्तान की वजह से, जिसकी वजह से कोई इनको सपोर्ट नहीं करता था डेमोक्रेसी अडॉप्ट करने के लिए। और क्योंकि यहाँ पे मिलिट्री रूल था तो वो बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल था, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं टेररिज्म को थोड़ा कम करने की कोशिश की जा सकती थी। Last, fear of global Islamic terrorism. Global Islamic terrorism का बहुत बड़ा खतरा था। माना जाने लगा कि अगर न्यूक्लियर एक्सप्लोसिव टेररिस्ट के हाथ लग गए पाकिस्तान में तो क्या होगा, तो पूरे वर्ल्ड को बहुत ज़्यादा खतरा हो जाएगा, पूरा वर्ल्ड कहीं ना कहीं खतरे में आ जाएगा। और अगर मिलिट्री रूल रहेगा तो मिलिट्री उसको देख सकती है, क्योंकि मिलिट्री के पास ज़्यादा एफिशिएंसी होती है इन कंपैरिजन टू गवर्नमेंट। तो इस वजह से यहाँ पे डेमोक्रेसी को इस्टेब्लिश करने में बहुत टाइम लगा और कभी भी स्टेबल डेमोक्रेसी नहीं रही है। Emphasize on this word stable. So हमने पाकिस्तान का पार्ट जान लिया है। सो नाउ अब देखते हैं डेमोक्रेसी इन बांग्लादेश। बांग्लादेश के बारे में हमने जाना कि पहले ये ईस्ट पाकिस्तान का पार्ट था और आज़ादी से पहले ये हमारा ईस्ट बंगाल भी के नाम से भी जाना जाता था। सो, इसमें डेमोक्रेसी की स्थापना कैसे हुई, चलिए देखते हैं। In 1971 after the war with West Pakistan, East Pakistan became Bangladesh. जो मैंने अभी बात बताई वो बांग्लादेश बनी। तो इसके पीछे की स्टोरी जानते हैं कि बांग्लादेश क्यों बनी। तो Sheikh Mujibur Rahman led a popular struggle and demanded autonomy in eastern region. ये शेख मुजीबुर रहमान लीडर थे ईस्ट पाकिस्तान के और ये ऑटोनॉमी चाहते थे अपने रीजन के। ऑटोनॉमी मतलब इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस किससे? अपने, अब आप मान लीजिए ईस्ट पाकिस्तान के कल्चर डिफरेंट है, वहाँ पे लैंग्वेज कौन सी बोली जाती है? बंगाली। वहाँ पे सारे कल्चर्स एंड ट्रेडिशन बंगाली होते हैं। और हम अगर बात करें वेस्ट पाकिस्तान की तो वहाँ पे सब उर्दू बेस्ड होता है और वहाँ का कल्चर भी थोड़ा डिफरेंट होता है। तो अब वेस्ट पाकिस्तान डोमिनेट करना चाहता था ईस्ट पाकिस्तान को थ्रू देयर ओन कल्चर, जिसकी वजह से प्रोटेस्ट होना स्टार्ट हो गई ईस्ट पाकिस्तान में। इसके बाद देखते हैं, in 1970 Awami League led by led by him led by him who him Sheikh Mujibur Rahman won all the seats in East Pakistan. So फिर 1970s में जब इलेक्शन हुए तो ईस्ट पाकिस्तान में जितनी भी सीटें थी सब आवामी लीग जीत गई, जिसके लीडर कौन थे? शेख मुजीबुर रहमान, जो कि प्रोटेस्ट कर रहे थे ईस्ट इंडिया को अलग बनाने के लिए या बांग्लादेश बनाने के लिए। But government refuse to convene assembly. अब सारी सीट्स तो ये जीत गए, पर जो वेस्ट पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट थी, जो मेन गवर्नमेंट थी, उसने ये अलाउ नहीं किया इनको पार्ट लेने में असेंबली में, जिसकी वजह से क्या हुआ, और ज़्यादा प्रोटेस्ट बढ़ गई और इंडिया ने भी बांग्लादेश को सपोर्ट कर दिया। मॉनेटरी बेस पे, आर्सेनल बेस पे इंडिया ने सप्लाई करे उनकी हेल्प करने के लिए, उनको ऑटोनॉमी दिलाने के लिए।
इसके बाद in 1975 Mujibur Rahman got assassinated a new military ruler by new military ruler Ziaur Rahman. तो असैसिनेटेड मतलब इनको मार दिया गया। जब किसी पॉलिटिकल लीडर को मारा जाता है तो उसको असैसिनेशन बोला जाता है। तो इनको मार दिया गया by military ruler Ziaur Rahman और जिसकी वजह से मिलिट्री रूल आ गया बांग्लादेश में 1975 में। And formed his own Bangladesh National Party and won elections in 1979 इन्होंने अपनी पार्टी बनाई किसने? जियाउर रहमान ने बांग्लादेश में, और वही मिलिट्री रूल अपना चलाने लगे। इसके बाद इनका भी असैसिनेशन हो गया जियाउर रहमान का। He was assassinated and another military take over under Lieutenant General H M Ershad. अब इनका भी असैसिनेशन हो गया किसके द्वारा? Lieutenant general H M Ershad के द्वारा। और मास पब्लिक प्रोटेस्ट होना स्टार्ट हो गई, जिसकी वजह से इरशाद को भी हटना पड़ा पावर से, इनकी सत्ता पलट हो गई 1990 में। जिसकी क्यों हुई? क्योंकि मास पब्लिक मूवमेंट स्टार्ट हो गया, जनता बहुत ज़्यादा विद्रोह करने लगी, पब्लिक में अनरेस्ट फैल गया, जिसकी वजह से इनको भी हटाना पड़ा 1990 में। और उसके बाद 1991 से डेमोक्रेटिक यहाँ पे रूल सेटअप हुआ, इलेक्शंस होने लगे मल्टी पार्टी बेस पे, और ये एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन गई हमारी Bangladesh. So I hope you are clear with this topic. अब हम जानते हैं हमारे आज का लास्ट टॉपिक, जो कि है monarchy and democracy in Nepal. तो हम सबको पता है कि 2006 से पहले नेपाल एक हिंदू राष्ट्र हुआ करता था, आज भी है, बट पहले उसमें किंगडम चलता था, मोनार्कियल सिस्टम था, वहाँ पे किंग रूल करता था। और किंग कैसे रूल करता है? जैसा भी वो चाहे, वो अपना डिक्टेटरशिप भी चला सकता है, वो विदाउट डेमोक्रेटिक सेटअप के भी वो गवर्नमेंट रन कर सकता है। तो चलिए जानते हैं नेपाल नेपाल की इस मूवमेंट के बारे में या फिर इसके संघर्ष के बारे में, किस तरह ये मोनार्की से डेमोक्रेसी में कन्वर्ट हुआ। Nepal was a Hindu kingdom and constitutional monarchy. During 90s, Maoists of Nepal were successful in spreading their influence, which led to the violent conflict between Maoists and armed forces of the king. अब माओइस्ट का क्या उनकी धारणा रहती है कि आप अपनी राइट्स के लिए आप गवर्नमेंट को भी को भी अपोज कर सकते हैं, आप वॉयलेंट किलिंग भी कर सकते हैं अगर आपके राइट्स को प्रिवेल नहीं किया जा रहा है। तो जिसकी वजह से माओइस्ट फोर्सेस और किंग की जो आर्मी थी उनमें आपस में लड़ाई भी हुई। के लिए ट्रायंगुलर कन्फ्लिक्ट भी चला, मतलब तीन तरफा कन्फ्लिक्ट चला। किसके किसके बीच में? मोनार्कियल फोर्सेस मतलब किंग की जो सेना थी, और दूसरी डेमोक्रेट्स जो लोग आज़ादी दिलाना चाहते थे अपनी कंट्री को, पर वो नॉन वायलेंट थे, और माओइस्ट जो कि आज़ादी के लिए वॉयलेंस प्रेफर करते थे। तो इन तीनों के बीच में ट्रायंगुलर कन्फ्लिक्ट चला। इसके बाद इन In 2002, King abolished parliament and dismissed the government, ending to the limited democracy that existed in Nepal. तो इस लड़ाई से, इस ट्रायंगुलर कन्फ्लिक्ट से तंग आकर किंग ने क्या किया, जो राइट्स दिए भी थे डेमोक्रेसी के अंदर वो भी अपने सिटीजन से छीन लिए। अब जब जितनी डेमोक्रेसी थी वो भी छीन ली जाएगी तो वहाँ के लोग तो और ज़्यादा प्रोटेस्ट करेंगे ना, वो लोग और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाएंगे सरकार से। तो वही हुआ। In April 2006, massive protest occurred by pro-democracy forces, achieved a victory when the king was forced to restore the House of Representatives. 2006 में जब पब्लिक का बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट बढ़ गया तो उसके चलते किंग को रिस्टोर करना पड़ा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, जो कि 2002 में उसने रिजॉल्व कर दिया था, किंग ने हटा दिया था, उसको रिस्टोर करना पड़ा 2006 में। और ये एक विक्ट्री भी थी प्रो डेमोक्रेटिक्स के लिए, जो कि चाहते थे कंट्री में डेमोक्रेसी आए। इसके बाद this non violent movement was led by S P A, seven party alliance. Seven party alliance ने ये कंडक्ट कराया था जो भी मूवमेंट था, बट ये नॉन वायलेंट था। और इसमें कौन-कौन पार्ट थे? माओइस्ट एंड सोशल एक्टिविस्ट। इसके बाद हम देखेंगे Nepal Constituent Assembly came into being on December twenty, two thousand seven and in 28 May 2008 Nepal declared federal government. और फाइनली 2008 में इसने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को हेल्ड, मीटिंग हेल्ड करी और इसने अपने आप को फेडरल डेमोक्रेटिक कंट्री हेल्ड कर दिया, डिक्लेयर कर दिया। सो आई होप आपको नेपाल का भी पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और रिमेनिंग पार्ट्स जो इस चैप्टर के हैं वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और उसी में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दूंगा जो कि बोर्ड्स में मोस्ट फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। टिल देन आपको क्या करना है, like, comment, share and subscribe. और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो you can D M me on Insta as well as ask your problem in the comment section. Thank you.